हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का एकदम सॉफ्ट सा स्पॉन्जी केक बनाने जा रहे हैं, जो फटाफट बन जाता है और बच्चों और बड़ों सबको पसंद आता है। तो चलिए फटाफट इसकी मेकिंग देख लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एक बाउल लिया हुआ है, जिसमें मैं एक कप सूजी ले रही हूँ। तो ये नॉर्मल सूजी है जो हम लोग उत्पम बनाने में, अप्पे बनाने में नॉर्मल सूजी का यूज कर रही हूँ। अगर आपके पास बड़ी सूजी तो एक बार मिक्सर जार में से अच्छे से चला लीजिएगा। इसके बाद मैं इसमें ले रही हूँ हाफ कप चीनी। तो यानी कि अमाउंट जो रेशियो होगा, प्रोपोर्शन होगा, तो एक कप सूजी यानी कि किसी भी मेजरिंग कप से लेंगे ना तो एक कप सूजी और उसका आधा ही हमें हमें लेना है चीनी। साथ ही मैंने मेजर करके एक कप दूध लिया हुआ था, जिसे मैं थोड़ा थोड़ा करके ऐड कर रही हूँ। तो हल थोड़ा थोड़ा ही करके ऐड करिएगा, पहले से पूरा मत मिला लीजिएगा। तो ये देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। अब मैं इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी आधे घंटे के लिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है एटलीस्ट फिफ्टी मिनट तो रेस्ट करने के लिए छोड़ ही दीजिएगा। तो ये केक मैं तवे पे बनाऊंगी, तो उसके मैं प्री हीट होने के लिए रख देती हूँ गैस का फ्लेम लो टू मीडियम करके। तो ये जब तक प्री हीट हो चुका हो रहा है तो दे देखिए आफ्टर थर्टी मिनट बाद मैंने चेक किया तो ये तीस मिनट हो गए थे और मेरी सूजी अच्छे से फूल गई थी, चीनी भी अच्छे से मिक्स हो गई थी। तो अब इस बैटर को हम ट्रांसफ़र करते हैं मिक्सर के जार में। तो फटाफट ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये देखिए सारा का सारा बैटर मैंने मिक्सर के जार में ट्रांसफ़र कर दी। अब मैं इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर रही हूँ, जैसे वन फोर्थ कप मैं इसमें milk powder ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास milk powder नहीं है ना तो कोई बात नहीं, ऐसे ही बन सकता है, पर milk powder डालने से टेस्ट अच्छा हो जाता है। साथ ही मैं इसमें वन फोर्थ कप मैंने इसमें custard powder डाला हुआ है और साथ ही वन फोर्थ कप मैंने इसमें घी डाला हुआ। अगर आप घी नहीं डालना चाहते हैं तो इसको किसी भी फ्लेवर, नॉन फ्लेवर वाला ऑयल यूज कर लीजिएगा, वो भी चलेगा। तो ये देखिए मैंने थर्टी सेकेंड के लिए इसे अच्छे अगेन मिक्सर को चला लिया था और ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया सारी चीज़ें। तो अभी मेरा बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है, तो जो दूध बचा हुआ था ना तो मैं उसे अगेन में डाल दे रही हूँ। पूरा का पूरा दूध डाल दिया था और इसके बाद इसे दोबारा से मैं एक राउंड मार दूँगी। एक बार ही घुमाना है तो एक सेकेंड के, एक से दो सेकेंड के लिए। और ये देखिए हमारा बैटर रेडी हो गया है और परफेक्टली रेडी हुआ तो इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं अपने बाउल में। तो फटाफट ट्रांसफ़र करते हैं। तो ये देखिए, और ये वाला स्पैचुला तो हर घर में होना चाहिए। इससे क्या होता है ना, हमारा बैटर एकदम वेस्ट नहीं होता है और एकदम क्लीन अच्छे से निकाल देता, निकाल जाता है। तो ये देखिए सारा का सारा बैटर मैंने अच्छे से मिला लिया। ये देखिए हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी वाला बैटर चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला ना ही ज़्यादा गाढ़ा। तो बस अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ tutti frutti. अगर आपके पास tutti frutti नहीं है तो आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं, चेरी ऐड कर सकते हैं, आप कुछ भी आपके पास जो भी अवेलेबल हो ना, ड्राई फ्रूट्स हो गया वो। तो मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक टेबल स्पून मैं इसमें डाल रही हूँ baking powder. इसके साथ ही हाफ टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है baking soda और इसको एक्टिवेट करने के लिए मैं कुछ ड्रॉप डाल रही हूँ लेमन के जूस के, तो यानी कि नींबू का रस डाल दिया। इससे हमारा जो केक है ना वो खट्टा नहीं होगा। बस इसे एक्टिवेट करने के लिए मैंने इसे डाला है और इसे फटाफट हम मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसे रेस्ट करने के लिए एकदम नहीं छोड़ना है। साइड ही में मैंने पहले से प्रिपेयर कर लिया था अपना केक टिन, जिसमें बेकिंग पेपर लगा दिया था। तो अगर आपके पास बेकिंग पेपर नहीं है ना तो मोल्ड को अच्छे से ग्रीस कर लीजिएगा, ऑयल से या घी से, किसी भी चीज़ से प्रॉपर ग्रीस कर लीजिएगा। और फिर इसके बाद सारा का सारा बैटर मैं इसमें ट्रांसफ़र कर देती हूँ। तो ये देखिए सारा का सारा बैटर ट्रांसफ़र कर दिया। इसके बाद मैं इसे टैप कर रही हूँ ताकि जो इसके अंदर की एक्स्ट्रा एयर बबल्स है ना वो निकल जाएं। और ऊपर से अगेन हम इसमें tutti frutti डाल दे रहे हैं, तो जिससे केक हमारा देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। अब इसे हमें पकने के लिए रख देना। तो ये तवा अच्छे से प्री हीट हो गया था, तो मैं इसमें ट्रांसफ़र कर दे रख दे रही हूँ और इसे कवर करके 20 से 25 मिनट के लिए अच्छे से कुक होने देंगे, जब तक कि हमारा केक अच्छे से कुक नहीं हो जाता। ये देखिए 20 से 25 मिनट हो गए थे, केक परफेक्टली कुक हो गया है, एकदम एकदम ब्राउन कलर आ गया ऊपर से भी। और ये देखिए जो टूथपिक डाल के मैंने देखी ना एकदम क्लीन निकली हुई है, तो इसका मतलब केक हमारा अंदर से भी परफेक्टली कुक हो गया है, सबको प्रॉपर हो गया है। तो फट केक को हमने निकाल लिया था और कुछ सेकंड के लिए मैंने इसे ठंडा होने दिया था ताकि अच्छे से मोल्ड डीमोल्ड हो सके। तो बस इसे फटाफट निकाल लेते हैं और ये देखिए हल्का सा टैप करेंगे और ये देखिए कितने अच्छा सा ब्राउन कलर हुआ है, आया है इसमें। और बस इसका हमें टिश्यू पेपर निकाल देना है, टिश्यू पेपर नहीं सॉरी बटर पेपर। और ये देखिए कितना सॉफ्ट कितना सॉफ्ट बना हुआ है। को मैं दे तो ये देखिए दबाने से ना दोबारा अपनी पोजीशन में आ जा रहा है, दोबारा उसी तरीके से फ्लफ़ी बना हुआ है। तो इसे फटाफट कट कर लेते हैं। तो मैं कट करके भी आपको दिखा दे रही हूँ कि एकदम मतलब जालीदार बना हुआ था अंदर से भी। तो आप जिस भी शेप में कट करना चाहते हैं ना तो उस भी से उसी शेप में कट कर लीजिएगा। तो मैं इसे मार्केट में जैसे रेक्टेंगल शेप में मिलते हैं ना, मैं उसे फटाफट इसी शेप में कट कर ले रही हूँ सारे के सारे केक को। तो ये देखिए मैंने केक कट कर लिया और ये देखिए अंदर से भी कितनी जालीदार बना हुआ हमारा केक और इतना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना हुआ है। तो फटाफट आप लोग भी इसे ट्राई करिए, आप लोग भी बनाइए, बच्चों बड़ों सबको पसंद आएगा और फटाफट इंजॉय करिए इसे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you so much.